नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे esophageal manometry के बारे में। Esophageal manometry मतलब कि हम जो फूड पाइप है उसकी मसल की कितना प्रेशर है, क्या उसमें activity है, उसके जो वेल्व्स हैं यानी कि अपर वेल्व और लोअर वेल्व, उनमें कितना प्रेशर है और वो हमारे स्वैलो करने के साथ चेंज हो रहे हैं या नहीं, इस चीज़ का हम स्टडी करते हैं। Esophageal manometry करने के लिए एक बहुत छोटा सा catheter नोज के थ्रू आपके फूड पाइप में डाला जाएगा। वो लोअर sphincter यानी कि जो निचला हिस्सा है उसे पास करके स्टमक के अंदर भी जाएगा ताकि वो प्रॉपर sphincter का भी प्रेशर मेजर कर पाए। इसमें हम पहले बेसलाइन रीडिंग लेते हैं, यानी कि पेशेंट को लेटाकर बेसलाइन जब वो स्वैलो नहीं कर रहा उस समय कितना प्रेशर है उसे नोट करते हैं। उसके बाद हम पेशेंट को फाइव एम एल के टेन टाइम्स स्विप देते हैं ताकि वो पानी पिए और उसके स्वैलो करने के साथ साथ esophagus में कितनी मूवमेंट होती है, उसका प्रेशर कैसा रहता है और उसके वेल्व जो हैं वो किस तरीके से रिलैक्स करते हैं, इसकी हम स्टडी करते हैं। अगर आप ग्राफ में देखें तो ऊपर का हिस्सा है उसमें एक हाई प्रेशर जोन है जो अपर esophageal sphincter डिनोट करता है और जैसे ही पेशेंट स्वैलो करते हैं तो एक पेरिस्टाल्टिक वेव दिखाई देती है जो कि part of body of oesophagus है और धीरे धीरे नीचे की तरफ जाती है और नीचे जो एक कंटिन्यूस वेव है वो लोअर esophageal sphincter है और स्वैलो करने के साथ साथ ये रिलैक्स करता है एक नॉर्मल पेशेंट में। स्टडीज़ की जाती हैं हमारे यहाँ यूजुअली हाइटस हर्निया के पेशेंट्स में या एक्लेजिया कार्डिया के पेशेंट्स में। एक्लेजिया कार्डिया में जो लोअर esophageal sphincter है उसका प्रेशर हाई रहता है और वो नॉर्मली रिलैक्स नहीं करता। इसके कई सारे टाइप्स हैं और डिपेंडिंग अपॉन द टाइप इसके अलग अलग ग्राफ्स दिखाई देंगे टाइप वन, टू और थ्री में। हाइटस हर्निया में हम इसलिए स्टडी करते हैं कि हमें हाइटस हर्निया का साइज़ का भी आइडिया लगे और हमें वेल्व बनाकर इस वेल्व को टाइट करना है और esophageal बॉडी का कितना प्रेशर है उसका भी हमें आइडिया लगे ताकि हम उसी हिसाब से वेल्व को टाइट करें। यानी कि अगर esophagus की बॉडी में प्रेशर नॉर्मल है तो हम जो वेल्व है उसे अच्छे से टाइट कर सकते हैं, लेकिन अगर esophageal बॉडी का जो प्रेशर है उसमें कमी है तो हम इस वेल्व को थोड़ा ढीला रखते हैं या पार्शियल रैप बनाते हैं ताकि पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में पेशेंट को खाना निगलने में कोई दिक्कत ना आए। हाइटस हर्निया का साइज़ का आइडिया भी इस प्रोसीजर से लग जाता है और किस लेवल पर फूड पाइप और स्टमक मिल रहे हैं, हमारे इंसाइजर टूथ से वो कितना डीप है, हमें जो बाकी टेस्ट करने हैं जैसे कि हमें पीएच स्टडी करना है उसके बारे में भी हमें आइडिया लगता है manometry करके और उसी हिसाब से हम पीएच catheter का लेवल सेट करते हैं ताकि हम एग्जैक्ट रीडिंग ले पाएँ। सो वी होप कि ये वीडियो देखकर आपको आइडिया लगा होगा कि esophageal manometry एक बहुत बड़ा टेस्ट नहीं है, बहुत पतले से catheter से हम इसे कर सकते हैं। विद इन फ्यू मिनट्स आप इसको रिपोर्ट ले सकते हैं और आपको आइडिया लग जाएगा कि आपकी फूड पाइप का पावर कितना है, आपके वेल्व्स जो हैं वो प्रॉपरली रिलैक्स करते हैं या नहीं और आपका सर्जरी इससे बेटर प्लान हो पाएगा। सो, अगर आपको भी esophagus में कोई प्रॉब्लम है, आपके डायग्नोसिस में हाइटस हर्निया, एक्लेजिया कार्डिया या ऐसे किसी और डायग्नोसिस का डाउट है तो आप डेफिनेटली टेस्ट करवाइए ताकि आपको एग्जैक्ट डायग्नोसिस का पता चल सके और अकॉर्डिंगली उसकी हम सर्जरी या कोई और ट्रीटमेंट प्लान कर सकें। Thank you.